दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बदा दूँ अगर आपने इस तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साइड में नोटिफिक्शन बेल को जरूर दबा लें तक हमारी वीडियो के नोटिफिक्शन आप तक कहुंचते रहे जैन दोस्तो वेलकम ट्यू डामेंड क्लासेज आज अब पढ़ेंगे क्लॉक वाटर इमेज इससे पहले अपने पहले वाले वीडियो में अपने पढ़ाता क्लॉक मिरर इमेज उसकी डिस्क्रेप्शन में लिंक के आप वह लिंक में जाके वह वीडियो देख सकते हैं तो मेरे वाटर इमेज निकाल दीजिए ठीक है तो अपन फॉर्मॉला देखते हैं पहले वाटर इमेज कर दूद्टू कि साड़े अठारा से अपन जो अपन को टाइम देके रखता है उससे माइनस करते हैं यह हमारा फॉर्मॉला है ठीक है दोस्तो जैसे अपन कॉश्चन देखते हैं पहला कॉश्चन की दो बच के दस मिनिट की मेरे इमेज क्या होगी तो कुछ नहीं आप उनको बस फॉर्मॉले में पूट करना है वाटर इमेज क्या है एट थर्टी यह टाइम अपना टू दो बच के दस मिनिट देखे इसको माइनस करना है तो मैं आपको माइनस करके दिखाता हूं थर्टी यह टू और यह टैन ठीक है दोस्तो माइनस करना है थर्टी में जिरो से जिरो थी से वन गया टू एट से टू गया शेक्स यह वन का वन अब मतलब 16 के बीस मिनिट इसका मतलब क्या होता है दोस्तो इसका मतलब होता है इसको अपन चार बच के 20 मिनिट गयते हैं ठीक है दोस्तों अब जैसे बहुत से लोग को कंफीजन होता है कि एकदम से कैसे पता लगाए कि आप 16 बच की 20 मिनिट रहे तो क्या हो रहा है तो कुछ नहीं करना है इसको सिंपल से 12 से माइनस कर देना है डायरेक्ट 12 से माइनस कर देंगे तो आपका यह आ को देख लेते हैं अपन जैसे की अगरे पांज बचके अगरे 15 मिनिट ठीक है दोस्तों अब मैं आपको फॉर्म्रा नहीं लिकूंगा डायरेक्ट सौल करके बताऊंगा अपनको डायरेक्ट 18 से इसको माइनस करना है पांज बचके 15 मिनिट को ठीक है ना अब अब यह जाना है तो दस में से पांच गया पांच यहां बचाता हो दो में से एक गया एक ठीक है आट में से पांच गया तीन और यह एक अब वही इसका मतलब होता है दोस्तों एक बचके 15 मिनिट पे इस कोश्चन की मेरा रिमेज बनेगी अब एक और कोशन देख लेते हैं थोड़ाचा जिसमें आप लोग को डाउट रहता है उस टाइप का सिक्स फॉर्टी पे की मिरे रिमेज क्या होगी तो इसमें कुछ नहीं करना है दोस्तों वैसे ही सौरी दोस्तों वाटर इमेज वह बार-बार में को एकदम फ्लो में निकल रहा है दोस्तों एट थर्टी से अपन इसको माइनस कर देंगे तो अपन यहां से एक गंटा ले लेंगा वह गंटे में कितने साट मिनिट होते हैं तो इस थर्टी में अपन 60 को एड़ कर देंगे यहां से 60 ले दिया तो 60 और 30 और यहां पर अपना 70 नहीं बचा अब 60 और 30 60 30 90 90 में से 40 गया मतलब 50 ठीक है अब सत्रह यहां पर अठार के लिए का सत्रह बचा क्योंकि अपने सिक्स्टी मिनिट यहां बहुर्व ले लिया ठीक है 17 में से 6 गया कितना बचा अपना 11 तो इसकी वाटर रिवेंच 1150 बनेगी ठीक है दोस्तों अब एक और कॉशन ले लेत कि वाटर इमेज क्या बनेगी तो वही अपनी सिम्पल सी स्पीड में यह 430 यह 0 यह 0 यह 14 इस 14 का मतलब क्या होता है दोस्तों तो यह हमारी इसकी वाटर इमेज ठीक है दोस्तों ठैंक यू झाल